साथियों, सभी का स्वागत है आपके अपने ऑनलाइन प्लेटफॉर्म Daynight Classes पे। देखिए, आपको आधुनिक भारतीय इतिहास पढ़ाया जा रहा था। इसमें हम आपको क्या बता रहे थे? इसमें हम आपको प्रेस का विस्तार बता चुके थे, शिक्षा का विस्तार, जासूस डिस्पैच, प्रेस सेंसरशिप एक्ट, अभी और आगे चल के भी बताएंगे आपको आपको। अब इस टाइम हम अठारह सत्तावन की पूर्व की क्रांति आपको बता चुके थे, अठारह सौ की क्रांति चल रही थी, ठीक है। ये क्रांति बहुत इंपॉर्टेंट है, इस पर कई सारी मूवीज़ ही बनी थी। क्यों इम्पोर्टेंट थी? क्योंकि फेल्योर हो गई थी, लेकिन अंग्रेज की, अंग्रेज़ों की जड़ों को हिला के गई थी। तो कहीं ना कहीं इसके बाद से फिर विद्रोह उठते रहे, उठते रहे, उठते रहे और अंत में जाकर के हमें इसके नब्बे साल के बाद जो हमें आज़ादी मिलती है। तो आने वाले सभी एग्जाम्स के लिए इंपॉर्टेंट है। ए पी एफ सी वाले ज़रूर देखें और सी यू ई टी वाले डिटेल में जो ये वीडियो आपको बताया जा रहा है ज़रूर देखें, जिनको भी हिस्ट्री से बी ए करना है। समझ में आ रहा है? और जी एस में भी ये काम आएगा। बाकी आपको आपके बुक स्टॉल और फ्री पी डी एफ आपको प्रोवाइड करा दी जाएगी। देखिए, ये हम आपको पूरा बता चुके थे। तो आज जो हम आपको बताने जा रहे हैं, ये आपका जो नॉर्थ ईस्ट की तरफ जो हुआ था वो हम बताने जा रहे हैं। तो ये आपका था, ये देखते हैं इलाहाबाद बता चुके थे, हाँ जी, ये असम। देखिए आसाम में क्या था, देखिए आसाम का जो है, आसाम का बहुत सीधा था कि क्या था, आसाम में जो अठारह सौ सत्तावन क्रांति के समय वहाँ के दीवान थे, मणि, वहाँ दीवान बनते थे। मणिराम दत्त ने यहाँ, यहाँ के राजा अन, जो अंतिम राजा के पोते थे कंदपेश्वर सिंह को जो राजा घोषित कर क्रांति की शुरुआत की। शीघ्र ही विद्रोह असफल हो गया, मणिराम को फांसी दे दी गई। फिर कोटा तरफ राजस्थान में आई है। राजस्थान में एक भारतीय सैन्य टुकड़ी ने अंग्रेज एजेंट मेजर बर्टन की हत्या कर विद्रोह कर दिया, परंतु विद्रोह को कुचल दिया गया। यहाँ जयदयाल और हरदयाल ने किया था, उन्हें तोप से उड़ा दिया गया था। चलिए अब आगे देखते हैं क्या हुआ। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के विद्रोह के समय अंग्रेजों और जोधपुर की संयुक्त सेना को, को औगा के ठाकुर कुशल सिंह ने पराजित कर दिया। अब उड़ीसा में, और देखिए उड़ीसा की तरफ भी था, पूरा भारत फैला था। उड़ीसा से, उड़ीसा में संबलपुर के राजकुमार सुरेंद्र शाही और उज्जवल शाही ने विद्रोह किया। गंजाम में साबरों ने राधा कृष्ण दंडसेन के नेतृत्व में पराल की मेड़ी में विद्रोह किया था। अब पंजाब में भी इसका अधिकांश हिस्सा लगता था। विद्रोह से अलग रहा, लेकिन उन्नीसवीं अनियमित सेना घुड़सवार के वजीर खां ने अजनाला में विद्रोह कर दिया था। तो हर जगह विद्रोह हुआ था। फिर क्या होता है, कुल्लू घाटी, देखिए कुल्लू घाटी भी नहीं छूटी। कुल्लू में राणा प्रताप सिंह और वीर सिंह ने विद्रोह का नेतृत्व किया, लेकिन शीघ्र ही इन सबको फांसी दे दी गई। अब बंगाल, पंजाब, राजपूताना, पटियाला, जींद, हैदराबाद, मद्रास आदि ऐसे क्षेत्र थे जहां पर विद्रोह पनप नहीं पाया था, क्योंकि यहाँ के शासकों ने विद्रोह कुचलने में अंग्रेजी सरकार की मदद कर दी थी, यहाँ के जो शासक थे।
अठारह सत्तावन के विद्रोह के में व्यापारी, पढ़े लिखे लोग, जमींदार तथा भारतीय शासकों ने हिस्सेदारी नहीं ली थी, इसी जैसे इसके असफलता का कारण रहा। विद्रोह के समय ग्वालियर के सिंधिया ने अंग्रेजों की सर्वाधिक सहायता करी थी, इससे भी रहा ये दिक्कत। कहीं इनके बारे में कहा था सिंधिया भी विद्रोह में शामिल हो जाएं तो मुझे कल ही बिस्तर गोल करना होगा। फिर अगला क्या था? पटियाला, नाभा और जींद पंजाब के सिख सरदार, कश्मीर के गुलाब सिंह, ग्वालियर के सिंधिया और उनके मंत्री दिनकर राव थे, हैदराबाद के सालार जंग जी थे, जोधपुर के राजा थे, दूसरे राजपूत शासक भोपाल की बेगम थी, नेपाल के मंत्री जंग बहादुर की स्वामी भक्ति अंग्रेजों के साथ रही। तो इतने जो थे कह सकते थे कि इसे गद्दारी करी थी अपने देश से। विद्रोह के समय अंग्रेजों की मदद करने वाले भारतीय राजाओं के बारे में तत्कालीन गवर्नर कैनिंग ने कहा था कि इन शासकों ने शासकों एवं सरदारों ने तरंग रोधकों का कार्य किया, अन्यथा इसने हमें एक झोंके में ही बहा दिया होता। और इसी के बाद सीधा क्राउन को शासन मिलता है। अब विद्रोह के समय बेंजामिन डिजराली ये पूछा जाता है, ने ब्रिटिश सरकार को चेतावनी दी थी कि अगर समय रहते विद्रोह नहीं कुचला गया तो हर रंगमंच पर भारतीय राजाओं के अलावा कुछ और पात्र भी दिखाई दे जाएंगे। तो ये थी आपकी पूरी अठारह सौ सत्तावन क्रांति। अब इसकी असफलता के कारण क्या रहे, कारण क्या था? सबसे कारण प्रमुख था कि एकता नहीं थी, संगठन नहीं था, साधनों की न्यूनता थी, तोपें इतनी नहीं थी। विद्रोह की ना तो कोई कोई योजना बनाई, क्योंकि सब अलग अलग जगह से लीड कर रहे थे, एक उनका नेता नहीं था, ना कार्यक्रम हुआ, इसलिए ये सीमित असीमित रह गया, सीमित रह गया, असंगठित था, स्थानीय होकर ही रह गया। अब देखिए, ना तो ये बॉम्बे आई, ना बंगाल में इसने उदय होने दिया, पूरा साउथ इंडिया आपका खाली रहा। तो इस वजह से इसको आप मान सकते हैं कि ये फेलियर हुई थी। रीज़न ये भी थे, रीज़न थे कि सैन्य संगठन नहीं था। जो आपके मेन मुगल सम्राट थे, जहाँ दिल्ली से तख्त कंट्रोल होता था, वहाँ पे जो बहादुर शाह जफर थे काफ़ी बूढ़े थे, तो उस हिसाब से कुशल भी नहीं इतने रह गए थे। सैन्य संगठन इतना नहीं मजबूत था, सब अपने में राजा थे, तो ये सारे रीज़न थे। ये देखते हैं क्रांति का स्वरूप क्या था। सौ वर्ष पूर्व होने की संध्या पर भारतीय सैनिकों द्वारा जिस विद्रोह की शुरुआत की गई उसके स्वरूप या प्रकृति के विद्रोह कई सारों लोगों ने बोला। सीले जी बोलते हैं यह विद्रोह अठारह सौ सत्तावन पूरी देशभक्ति से रहित स्वार्थपूर्ण सैनिक विद्रोह, जिसका ना कोई देशज नेतृत्व था ना ही कोई जनसमर्थन। कुछ ने क्या बोला है, कट्टरपंथियों द्वारा ईसाइयों के संग्राम बोला था, ठीक है। फिर 1908 में प्रकाशित बी डी सावरकर की ये बुक आई थी, इसको काफ़ी वो माना जाता है, बी डी सावरकर जी की बुक थी। First war of independence India, ये काफ़ी पूछी जाती है, इंपॉर्टेंट है। भारत का प्रथम स्वतंत्रता संग्राम ने इसे इस धारणा को जन्म दिया कि अठारह सौ क्रांति एक सुनिश्चित राष्ट्रीय स्वतंत्रता संग्राम था। ये इंपॉर्टेंट पूछा जा सकता है, बुक भी पूछी जा सकती है।
भारत का प्रथम स्वतंत्रता संग्राम मूलतः मराठी भाषा में लिखी गई थी। वी डी सावरकर ने अंडमान स्थित सेलुलर जेल में कैदी के रूप में रहते रहते जेल की दीवारों पर भारत का इतिहास भी लिखा था। भारतीय इतिहास का अशोक मेहता जी अपनी एक बुक लिखते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है, इसे the great in the great rebellion यानी इसे राष्ट्रीय विद्रोह कहा। सावरकर के मत से सहमत व्यक्ति डॉक्टर एस एन सेन थे। इन्होंने अपनी पुस्तक 1857 में विचार व्यक्त किया कि जो कुछ धर्म के लड़ाई के रूप में शुरू हुआ वह स्वतंत्रता संग्राम के रूप में समाप्त हुआ। संग्राम जो है सरकारी इतिहासकार भी माना जाता है। इस सेन ने, जो आपके सुरेंद्र सेन थे, इन्होंने 1857 की किताब की रचना भारत सरकार के कहने पे की थी, तो ये इंपॉर्टेंट है। सावरकर और सेन के विचारों के प्रति पूर्ण असहमति व्यक्त करते हुए डॉक्टर आर सी मजूमदार, बहुत बड़ी इंपॉर्टेंट बुक है ये, ने अपनी पुस्तक लिखी the sepoy mutiny and the rebellion of 1887 में 57 में ये कहा, तथाकथित प्रथम राष्ट्रीय संग्राम ना तो पहला था, ना ही राष्ट्रीय था, ना ही स्वतंत्रता संग्राम था। चलिए आगे देखते हैं। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय भारत के गवर्नर जनरल लॉर्ड केनिंग थे। ये बाद में वाइसराय बन जाते हैं, तो प्रथम वाइसराय ये थे केनिंग। मुगल बादशाह द्वितीय ब्रिटिश और प्रधानमंत्री उस टाइम कौन था? लॉर्ड पामर्स्टन और ब्रिटेन की महारानी विक्टोरिया। इतने थे, ये बहुत इंपॉर्टेंट याद रखिएगा, फिर से रिपीट कर रहे हैं। कौन था मुगल सम्राट भारत का? द्वितीय बहादुर शाह द्वितीय जफर। केनिंग वाइसरॉय थे। गवर्नर जनरल थे, पहले वाइसरॉय बनते क्योंकि यहाँ से सीधे क्राउन को शासन मिलता है। लॉर्ड पामर्स्टन थे और ब्रिटेन की रानी विक्टोरिया थी। Causes of the Indian mutiny अठारह सौ उनसठ पुस्तक के लेखक सैयद अहमद खां थे। यह विद्रोह का पहला इतिहास था। विद्रोह के समय सैयद अहमद बिजनौर के सदर अमीन थे। पुस्तक को असबाब बगावत हिंद भी कहा जाता है। क्या बोला जाता है? असबाब बगावत हिंद। अब विशेष टिप्पणी इसके बारे में अठारह सौ सत्तर के विद्रोह के समय लंदन टाइम्स अखबार के संवाददाता डब्ल्यू एस एच रसल ने भारत की यात्रा की थी। इंपॉर्टेंट है, पूछा जाएगा अंदर से तो क्वेश्चन बनेगा। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के प्रत्यक्षदर्शियों प्रख्यात मिर्जा गालिब थे, आपको पहले ही बताया था। पार्टी उस टाइम कौन थी? कंजर्वेटिव पार्टी के सदस्य बेंजामिन डिजरैली ने 27 जुलाई अठारह सौ सत्तावन को ब्रिटिश हाउस ऑफ कॉमन्स से बोलते हुए कहा कि साम्राज्य का हास और पतन चर्बीयुक्त कारतूस के कारण नहीं होता। इस प्रकार के परिणाम प्राप्त कारणों और पर्याप्त कारणों से संचित हो जाने की वजह से होते हैं, अतः राष्ट्रीय विद्रोह है। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह ने भारतीयों में राष्ट्रीय एकता की भावना का बीजारोपण किया। इस घटना के बाद ब्रिटिश सरकार का ध्यान देश की आंतरिक दशा की ओर उन्मुख होता। अब इसका परिणाम क्या रहा? असफल तो रहा, लेकिन ब्रिटिश क्राउन ने कंपनी से भारत पर शासन करने के लिए सभी अधिकार वापस ले लिए थे। ये एक इसका परिणाम रहा था, यानी एक सफलता मानी जा सकती, असफलता होने के बावजूद भी।
कंपनी पर एक बोर्ड ऑफ कंट्रोल बैठाया गया, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स को समाप्त कर दिया गया। अब एक भारत यानी सेक्रेटरी ऑफ स्टेट होता था, उसके लिए पंद्रह सदस्यीय इंडियन काउंसिल की स्थापना करी गई थी। भारतीय सचिव जो थे ब्रिटिश सरकार के कैबिनेट का सदस्य होता था, जो ब्रिटिश संसद के प्रति उत्तरदायी होता था। एक नवंबर अठारह सौ अट्ठावन के इलाहाबाद में शाही दरबार में लॉर्ड कैनिंग ने महारानी की उद्घोषणा को पढ़ा था। महारानी विक्टोरिया का घोषणा पत्र स्टैनली ने तैयार किया था एक नवंबर अठारह सौ अट्ठावन को शाही दरबार में। उद्घोषणा में गवर्नर कैनिंग को वाइसराय की उपाधि प्राप्त हुई थी, बहुत इंपॉर्टेंट है। वाइसराय सम्राट या सामग्री व्यक्तिगत प्रतिनिधित्व होता है। भारत में ब्रिटिश साम्राज्य के विस्तार पर रोक, लोगों के धार्मिक मामलों में हस्तक्षेप ना करना, सभी को एक समान कानूनी सुरक्षा उपलब्ध कराना, लोगों के प्राचीन अधिकारों रीति रिवाजों के सम्मान व्यक्त करना आदि वायदे क्राउन द्वारा भारतीय जनता से किए गए। देखिए कितना बड़ा प्रभाव पड़ता है। तो भारत में एक व्यवस्थित शासन प्रणाली स्थापित हो सके इसके लिए भारत सरकार ने, अब देखिए पहली बार नियम आया था अठारह सौ अट्ठावन पर, इसके द्वारा पिट्स इंडियन एक्ट के द्वारा की गई व्यवस्था को समाप्त कर दिया गया था। भारतीय सैनिकों की संख्या यूरोपीय संघ की तुलना में पाँच एक कर दी गई थी। इंपॉर्टेंट है, पूछा जा सकता है। अठारह सौ अट्ठावन घोषणा और पील कमीशन की सिफारिशों के बाद यह अनुपात दो अनुपात एक कर दिया गया था कि ज़्यादा हो रहा था पाँच तो दो अनुपात एक रखते हैं, दो अपने एक उनका। अब उच्च सैनिक पदों पर भी भारतीयों की नियुक्ति बंद कर दी गई थी। साथ ही तोपखाने पर पूरा अधिकार अंग्रेजी सेना को दे दिया गया था। अठारह सत्तावन के विद्रोह के बाद सेना में सिपाहियों की भर्ती गोरखा, सिख और उत्तरी प्रांत से ही की जाती थी, क्योंकि लोगों ने दगेबाजी नहीं करी थी, अंग्रेजों से अपने देश से कर ली थी। वाइसराय कैनिंग के समय में अठारह सौ इकसठ का इंडियन काउंसिल एक्ट आता है। कौन वाइसराय था? कैनिंग, पूछा जाएगा। इससे इंडियन हाई कोर्ट एक्ट और इंडियन सिविल सर्विस एक्ट भी पारित किया गया था। इंपॉर्टेंट है, पूछा जाएगा। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के बाद अठारह सौ अट्ठावन में भारत में ब्रिटिश उपनिवेशवाद के नवीन चरण वित्तीय पूंजीवाद का प्रारंभ का चरण प्रारंभ होता है। तो देखिए बहुत इंपॉर्टेंट था ये, हमने आपको पहले क्या बताया, असफलता के कारण क्या थे, सैन्य संगठन मजबूत ना होना, आधुनिक हथियारों का अभाव, ठीक है, आधुनिक हथियार ना होना, और क्या था, आधुनिक हथियार नहीं थे, नेतृत्व की कमी थी, एकता नहीं थी, एकता नहीं थी, और क्या था, कई सारे ऐसे अंदर के कारण थे, जैसे कि कई संगठ, कई प्रांत, प्रांतों का एक ना होना, पूरा बंगाल आपका बायकॉट कर गया, पंजाब बायकॉट कर गया। अब देखिए इसका प्रभाव क्या पड़ता है, क्राउन को शासन मिलता है और वाइसरॉय पहला कौन बनता है, फर्स्ट वाइसरॉय कौन बनते हैं, लॉर्ड केनिंग पूछा जाता है कई बार। और केनिंग के बाद ही अठारह सौ अट्ठावन में इंडियन काउंसिल एक्ट आता है और इसी time Indian high court act भी पारित होता है। तो ये सारे कई सारे ऐसे कारण थे जो ये स्वतंत्रता संग्राम कहा जा सकता है कि विफल रहते हुए भी सफल रहा था। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी से धन्यवाद लेते हैं। वीडियो को लाइक करिएगा, खूब सारा शेयर करिए। आने वाले टाइम में अकाउंट्स और ईपीएफओ के लिए लेबर लॉ की क्लासेस आने वाली हैं। तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद।